हेई फ्रेंड स्वागत है आप सबीका मुवी स्रॉक मुवी एक्स्पेंट चैनल पर जिसपे आज मैं रीकैप कने वाली हूँ ओभी वान कनोबी के एपिसोड 6 को तो चलिए अब आपका टाइम बिल्कुल भी ना वेस करते हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को वो भी स्प प्रखाकर की जाती है जो टाटून प्लैनेट पर ओवन को ढूनती हुई पहुची है साथी आउटर स्पेस में हम यह भी देख सकते हैं कि डाक वेडार अभी वीवान की शिप के ही पीछे पढ़ा हुआ है साथी उसी दौरान हम देख सकते हैं कि रोकन ओविवान को यह बत चलता है कि उन लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो लोग उस प्लैनेट तक पहुच सके और उसकी यह बात सुन ओविवान जब सभी सर्वाइवल्स को देख रहा होता है तो लिया उसके पास आकर यही कहती है कि लोला ने सभी के माइन को डिस्ट्राइक रखा है कि उविवान ने यह प्लैन किया है कि वो डाक वेडार का ध्यान भटकाने के लिए एसकेप क्राफ्ट लेकर उस शिप को छोड़ देगा जिसकारण से लिया काफी नाराज हो जाती है और हम देख सकते हैं कि उसकी जिम्मदारी वो हाजा को देता है साथ हम देख सकते है कि लिए ने रिवा के बारे में अपनी वाइफ को बताया है जिस कारण से यह डिसाइट किया है कि वो लोग उनहीं के घर में रहकर लिए को प्रोटेक करेंगे क्योंकि वो नहीं चाहती कि वो लोग अपना घर छोड़कर इस सिचुशन से कही और जाए और फिर से आए लिया क कि तरफ तो हम देख सकते हैं कि उन सारी चीजों से लिए यह काफी नाराज है लेकिन ओविवान उसकी तरफ पहुशकर उसे एक हौलिस्टर गिफ देता है यही कहते हुए कि मैं जल्द ही तुम से मिलने के लिए आऊँगा और जब वो वहाँ से निकलने के प्लैनिंग कर है तो अकेले बैट कर हम देख सकते हैं कि वो अपने मास्टर को बला रहा होता है लेकिन उसे किसी भी तरीके का रिस्पॉन्स नहीं मिलता जिसके बाद रोकन उसे आकर ये बताता है कि उसकी शिप रेडी है और जब वो अपनी शिप लेकर वह से निकल जाता है तो इस बात का पता ग्रैन इंक्विसिटर को चलता है जो डाक वेडार को यही कहता है कि हम अगर उस सोलो शिप के पीछे जाएगे तो हमारा कुछ भी फायदा नहीं होना है जबकि हमें उस रेबल शिप को पकर सभी लोगों को खतम करना चाहिए लेकिन हम देख सकते हैं कि डाक वेडा का पर छुपा दिया है साथ ही उसे उस अटैक के लिए भी प्रिपैर कर दिया है जिसके बाद हम दीवा को उन लोगों के घर की तरफ ही बढ़ता हुआ देख सकते हैं वो भी अपनी लाइट सेबर के साथ साथ ही हम देख सकते हैं कि डाक वेडार ओबीवान को रहुनते हु एक फाइट होता हुआ देख सकते हैं जिस फाइट के दौरान डाक वेडार ओबीवान को पत्थरों की बीच में कैट कर देता है और जाते जाते यही कहता है कि मास्टर आप हार गए साथी हम रिवा को भी देख सकते हैं जिसने ओवन के घर पर हमला कर दिया है लेकिन हम दे एसा करता हुआ भी देखते हैं जिस कारण से वो रिगिस्तान की तरफ भाग जाता है जिसके पीचे पीचे हम रिवा को भी जाता हुआ देख सकते हैं और ओबीवान की तरफ आये तो हम देख सकते हैं कि उस रॉक्स को होल करके रखा है ताकि वो रॉक्स उसे मार ना दे ज जिसकारण से फिर से उन दोनों की बीच फाइट होती है और उस फाइट के दौरान ओबी वान डार्क वीडर का हेलमें डिस्ट्रॉई कर देता है जिसकारण से उसे एनिकन का जला हुआ फीज दिखने लगता है और उसे ऐसा दीख ओबी वान सबसे पहले तो उसे सौरी कहता ह लेकिन एनकीन उसे यही कहता है कि ये सब आपकी गलती नहीं है साथ ही हम ये भी देख सकते है कि जब उबी वान की तरफ मौका होता है कि वो एनकीन स्काइब अकुर को मार सकी तो उसे ऐसा ही छोड़ से चला जाता है यानि कि फिर से उबी वान ने एनकीन को से चला जाता ह और फिर से आये रीवा की तरफ तो हम देख सकते हैं कि उसे लियुक मिल गया है जो क्लिफ से गिरने के कारण बेहोश हो गया है और उसी दौरान हम विवान को देख सकते हैं जो उस खत्रे को महसूस कर सीधा अपनी शिप लेकर टेटून प्लैनेट पर आप पहुचता है साथ बात करें फिर से रीवा की तो हो जब अपनी लाइट से बनेकाल ल्युक को मारने ही वाली होती है तो उसे उसमें अपना ही बच्पन दिखने लगता है जिस कारण से वो उसे नहीं मारती और सीधा ओवन की तरफ वापस ले आती है और उपिवान को यहीं कहते हैं कि वो ऐस को देख सकते है जो पालपोतीन से बात कर रहा होता है। और उसे यही बता रहा होता है कि उसने हर जगह निशुखे सभी लोगों को झूनने के लिए भीज दिया है और अगर अगर कोई भी उन लोगों के भीच में आया तो वो लोग उस चीज को खतम कर देगे। जिस बात को सुन पैल पोतीन उसे यही कहता है कि तुम्हारे इरादे हमें क्लियर नहीं लग रहे यानि कि कही न कहीं अभी भी वेडार में वीवान के लिए एक सौफ साइड मौजूद है लेकिन पैलपोतीन की वो बात को क्लियर करते हुए वो उसे यही कहता है कि उबीवान मेरा कुछ भी नहीं लगता और आप ही मेरी मास्टर हो। जिसके बाद ये सीन सिथा शिफ्ट होता है अलदेरेंड प्लैनेट पर जहां हम लिया को देख सकते हैं जो किसी से मिलने के लिए तैयार हो रही है जिसके बाद हम देख सकते है कि उससे मिलने के लिए और कोई नहीं बलके ओबी वान पहुँचा है वो भी उसकी लोला के साथ साथ ही वो लिया को उसके असली मॉम डैड यानि की एरैकीन अपैड में के बारे में भी बताता है और जाते जाते वो लिया को यही कहता है कि जब भी मेरी जरूरत होगी तो मुझे ही याद कर लेना जिसके बाद ओबी वान वहां से निकल सीधा टाटून प्लैल पर आप पहुचता है जहापर वो सबसे पहले अपनी केफ को क्लीन कर और एक न्यू गैट अप के साथ वो लियुक का टॉय लेकर सीधा ओवन की तरफ बढ़ता है जहाँ जाने पर ओवन उसे यही कहता है कि तुम हमेशा से लियुक के बारे में सही थे साथ ही जब ओबी वान वहां से निकल रहा होता है तो ओवन उसे लियुक से मिलने के लिए बुलाता है जहापर हम देख सकते हैं कि ओविवान उसे हेलो कहता है और उसका टॉय उसे देकर सीधा डेजर्ट की तरफ बढ़ जाता है और उस डेजर्ट की तरफ बढ़ने पर हम देख सकते हैं कि उसकी मलाकाद उसके मास्टर कुइन गॉन जीन से होती है जो से यही कहते हैं जो से यही कहते हैं कि आगे का सफर और लंबा है और यहाँ पर ओबे वन कनूबी एपिसोड 6 का यह पूरा रीकैप खत्म होता है जिस बारे में आप सबी की क्या राय बनती है उसे लेकर आप मुझे कमेंट सेक्षिन में बता सकते हो साथ ही अगर मेरी वोईस आप लोगों के इस चैनल पर पसंद आरी है तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलिएगा बाकी मैं मिलूँगे आपको फिर किसी मुवी या सीरीज के रीकैप के साथ तब तक के लिए आप मुवी स्टॉक मुवी एक्स पेंच चैनल के बाकी वीडियो को इंजॉई कीजिए तिल देन बाई